हाँ तो देखिए हम लोग ने इसमें एलिमेंट्स लिख लिए हैं। तो एलिमेंट्स में अब आप देखेंगे शुरुआत से कि शुरुआत में जो सबसे पहला एलिमेंट दिया हुआ है वो है हाइड्रोजन। एच से हाइड्रोजन को रिप्रेजेंट करते हैं। एच ई से हीलियम होता है। ये जो एलिमेंट है ये कहलाता है हीलियम। ये एक इनर्ट गैस है, ये किसी से रिएक्ट नहीं करती है। सबसे हल्की गैस अगर पूछा जाए तो सबसे हल्की गैस कौन सी होती है? सबसे हल्की गैस होती है हमारे पास हाइड्रोजन। इसके बाद जो अगली चीज़ है वो है लिथियम। लिथियम एक मेटल है और ये कैसा मेटल होता है? ये वेरी हाईली रिएक्टिव मेटल होता है। इसके बाद बेरिलियम है, बेरिलियम भी एक मेटल है। फिर बोरॉन है, फिर कार्बन है, एन से नाइट्रोजन है, फिर ओ है, फिर एफ है, एफ से फ्लोरीन हो गया, नियॉन एन ई होता है, सोडियम एन ए होता है, मैग्नीशियम एम जी होता है, एल्युमिनियम ए एल होता है, एस आई सिलिकॉन होता है, फॉस्फोरस पी होता है, sulphur S, chlorine C L, argon A R, K potassium और सी ए कैल्शियम। अब देखिए ये जो एलिमेंट्स हैं अगर देखा जाए, इसको लाइन वाइज लगाया जाए तो ये वन टू थ्री फोर ऐसे ऐसे करके पूरा ट्वेंटी तक आ जाएगा। ये ट्वेंटी पे आता है और ये फर्स्ट पे आता है। अब इसी को हमको याद करना है, कैसे याद किया जाए तो वो मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसको कैसे याद कर सकते हैं। तो देखिए याद करने का बहुत आसान तरीका है। एक मैं वर्ड बताऊंगा, एक सेंटेंस बताऊंगा, बस आपको उसे याद करना पड़ेगा। अब सेंटेंस देखिए क्या है, सेंटेंस मैं यहाँ लिखता हूँ तो सेंटेंस कुछ इस तरीके का है। सबसे पहले आपको याद करना है हा, फिर ही, फिर ली, फिर बे, फिर बक, फिर नो, ठीक, फिर फन नी, ये फन्नी हो गया, ठीक, हा ही ली बे बकनो फन्नी। फिर आता है ना, फिर मग, फिर अल, ठीक, फिर सी और फिर पस, ठीक। इसके बाद आता है कलर। कलर आप जानते हैं क्या होता है, जिससे हम लोग रंगीन इमेजेस बनाते हैं, कलरफुल कलर। फिर आता है कक्का। अब देखिए इतना अगर आपको याद हो गया, ये अगर वर्ड आपको याद हो गया, ये सेंटेंस अगर आपको याद हो गया, तो आपको सभी एलिमेंट्स की नंबरिंग याद हो जाएगी कि कौन सा एलिमेंट कहाँ प्रेजेंट होता है। कैसे इसको याद करना है, हा ही ली बे बकनो फन्नी नामग अलसी पस कलर कक्का। अब देखिए सबसे पहले हा से अगर देखा जाए तो होता है हाइड्रोजन, ठीक, ही से होता है हीलियम, ठीक है, ली से होता है लिथियम, बे से होता है बेरिलियम, बक से दो होते हैं, ब क, तो बी हो जाएगा बोरॉन, का हो जाएगा कार्बन। नो, नो में भी दो है। अब देखिए नो मतलब क्या होता है, एन ओ नो होता है। नो मतलब हो गया एन से नाइट्रोजन, ओ से ऑक्सीजन, तो ये हो गया एन नाइट्रोजन ओ ऑक्सीजन। फन्नी देखा जाए तो फन्नी में भी दो हैं, एक है एफ, एफ से फ्लोरीन, और नी, नी मतलब नियॉन। फिर आता है ना, ना मतलब है हमारे पास सोडियम। फिर आता है मग, मग मतलब है एम जी, एम जी मतलब है मैग्नीशियम।
फिर अल है, अल से होता है ए एल, ए एल मतलब होता है एल्युमिनियम। फिर सी है, सी का मतलब एस आई सी, सी का मतलब होता है सिलिकॉन। पस में दो है, पा से एक होता है और सा से एक होता है, तो पी फॉस्फोरस और सा से हो जाएगा एस, एस से होता है सल्फर। कलर में भी दो है, का मतलब होता है के, का अगर देखा जाए कलर में के नहीं होता, कलर में सी एल सबसे पहले आएगा सी एल, सी एल मतलब होता है क्लोरीन। और अर, यहाँ पे अर भी है, कल अर, अर मतलब हो गया आर्गन, तो ये सी एल हो गया और ये आर्गन हो गया। फिर आता है कक्का, तो यहाँ पे भी दो है, के, के मतलब होता है पोटेशियम और का, का मतलब होता है कैल्शियम। देखिए याद हो गया आसानी से, बहुत आसानी से बन सकता है। हा ही ली बे बक नो फन नी ना मग अल सी पस कलर कक्का। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, पिछले में भी हमने यही चीज करी थी कि अगर इसको ऐसे देखा जाए तो ये देखिए ऐसे बन रहा है, हा ही ली बे बक नो फन नी ना मग अल सी पस कलर कक्का। तो ये हमारे 20 एलिमेंट्स हो गए। इन 20 एलिमेंट्स को आप लोग सही से याद कर लीजिए, क्योंकि ये 20 एलिमेंट्स लाइन वाइज याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आपको आगे की केमिस्ट्री ठीक से समझनी है। ठीक है।